हेलो दोस्तों, Mind Shaper के एक और English Learning वीडियो में आपका स्वागत है। आज जिस English Idiom को हम सीखेंगे वो है Bad Egg. तो चलिए शुरू करते हैं।
Is a bad egg.
I'm a bad egg.
You're a good egg.
Bad Egg का मतलब होता है someone who is bad and untrustworthy, एक ऐसा इंसान जो बुरा और अविश्वसनीय है, मतलब जिस पे विश्वास नहीं किया जा सकता। चलिए इसके कुछ एग्जाम्पल्स हम देखते हैं। वह एक बुरा और अविश्वसनीय व्यक्ति है, उसका विश्वास मत करो। इसको हम इंग्लिश में बोलेंगे that person is a bad egg, don't trust him. यहां पर पर्सन का मतलब है व्यक्ति और ट्रस्ट का मतलब है विश्वास। वह एक बुरा और अविश्वसनीय व्यक्ति है, that person is a bad egg, उसका विश्वास मत करो, don't trust him. इस समारोह में केवल वो ही एक बुरा इंसान है। इसको हम इंग्लिश में बोलेंगे he is the only bad egg in this party. Party का मतलब होता है समारोह। इस समारोह में केवल वो ही एक बुरा इंसान है। He is the only bad egg in this party. एक लास्ट एग्जाम्पल देखते हैं। उससे सावधान रहना, वह बुरा और अविश्वसनीय व्यक्ति है। इसको हम इंग्लिश में बोलेंगे be careful of him, he is a bad egg. Careful का मतलब होता है सावधान। उससे सावधान रहना, बी केयरफुल ऑफ हिम, वह एक बुरा और अविश्वसनीय व्यक्ति है। He is a bad egg. So दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आपको ये Idiom और इसका इस्तेमाल अच्छे से करना आ गया होगा। अब आप इस Idiom को अपनी डेली बोलचाल में यूज करें और हमें कमेंट करके अपने अनुभव के बारे में बताएं। चलिए दोस्तों, अब हम जल्दी ही फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।